भागलपुर दुमका मुख्य मार्ग पर फुलवरिया चौक के पास एक दर्दनाक हादसा हुआ, जहां ट्रक ने बाइक सवार पैंतालीस वर्षीय शत्रुघ्न प्रसाद यादव को कुचल दिया, जिससे उनकी मौके पर ही मौत हो गई। बताया जा रहा है कि वह चक फातिमा गांव के निवासी थे और स्वास्थ्य विभाग में वॉलंटियर के रूप में कार्यरत थे। मृतक के परिवार में एक बेटा और तीन बेटियां हैं और उनकी पत्नी समेकित बाल विकास परियोजना में सेविका के पद पर कार्यरत है। वहीं हादसे के बाद भागलपुर दुमका मुख्य मार्ग पर करीब छह घंटे तक जाम लगा रहा, जिससे लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा। जिलाधिकारी की अनुपस्थिति में एस डी एम धनंजय कुमार ने मौके पर पहुंचकर परिजनों को समझाया और जाम को हटवाया। वहीं समाज सेवियों और पंचायत प्रतिनिधियों ने मृतक के परिजनों को आर्थिक सहायता प्रदान की, जिसके बाद जाम हटाया गया। वहीं पुलिस ने सबको अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया।
चाहिए और सरकार के हाथ में रहेंगे तो हमको आज कल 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 करके हमको अंतोगत्वा हमको कोई मुआवजा नहीं मिलेगा। हमको जवाब अभी चाहिए और मुआवजा का अभी मांग है। अभी हम गाड़ी रोकेंगे जब तक प्रशासन हमको पुष्टि ना कर दे कि हाँ हमको मिलना चाहिए, हमको कुछ कानूनी दस्तावेज नहीं मिल जाए कि हमको हाँ मिलेगा, कुछ कुछ नहीं, हमको हमको बस हमारा देखभाल के लिए हमको चाहिए। क्या नाम हुआ आपका? कृष्णानंद।
देखिए, आज यहाँ पे बहुत एक दुखद घटना हुई है। प्रातः साढ़े दस बजे के करीब एक अनियंत्रित हाईवा है, उसने यहाँ पे एक स्थानीय है उनको धक्का मारा, जिससे उनकी घटनास्थल पे ही मृत्यु हो गई है। और तो जो भी लोगों के डिमांड है, डिमांड क्या, जो मुआवजा का जो प्रावधान है उसके तहत हम लोग अविलंब वो सब इंश्योर कर रहे हैं। साथ ही साथ अभी डेड बॉडी को हम लोग पोस्टमार्टम के लिए भेज रहे हैं और संपूर्ण जिला प्रशासन की सहानुभूति परिवार के साथ है। और जो स्थानीय पदाधिकारी है उनको भी दिशा निर्देश दिया गया है कि इन्हें अविलंब पर्सनल लेवल पे इसको मॉनिटर करते हुए जो भी सरकारी प्रावधान के तहत उनको लाभ मिलने हैं उसको आने वाले समय में त्वरित गति से करवाएंगे।
भागलपुर के चंपानगर में एम टी एन घोष रोड लेन पर स्थित महाराणा पूजा समिति ने गुरु गुरुवार को कष्टरनी माता रानी दुर्गा की भव्य प्रतिमा स्थापित की गई। पहली पूजा के साथ माता का प्राण प्रतिष्ठा कर पट खोले गए, जिसके बाद श्रद्धालुओं की भीड़ माता के दर्शन के लिए उमड़ पड़ी। आयोजक राजू महाराणा ने बताया कि वर्ष दो हज़ार एक से यहां मां दुर्गा की पूजा की जाती है और प्राचीन रीति रिवाजों के तहत पहली पूजा के साथ ही माता के पट खुलते हैं। महाराणा परिवार की सदस्य राखी राज ने बताया कि कष्टहरणी माता रानी की पूजा के बाद से क्षेत्र में सुख शांति का माहौल है। पूरे नाथनगर प्रखंड से भक्त माता के दर्शन के लिए यहां पहुंचते हैं। उन्होंने कहा कि दस दिनों तक यह इलाका भक्ति गीतों और मंत्रोच्चारण से गूंजता रहता है। इस अवसर पर नरेश महाराणा, शंकर महाराणा, प्रतीक महाराणा, राखी राज और अन्य स्थानीय सदस्य भी मौजूद थे। साथ ही नाथनगर के अन्य मंदिरों जैसे मनस्कामना नाथ मंदिर, मोहनपुर दुर्गा स्थान, नूरपुर दुर्गा मंदिर सहित जिले के सभी दुर्गा मंदिरों में कलश स्थापना के साथ दुर्गा पाठ शुरू हो गया। वहीं श्रद्धालु बड़ी संख्या में मंदिरों में देवी दुर्गा की पूजा करते दिखे।
आपके यहाँ पहली पूजा से ही माता का दर्शन होता है, क्या मान्यता है और क्या महत्व है आपके यहाँ माता दुर्गा का?
माँ कष्टहरनी रानी, ऐसा कोई नहीं है जो इस दरबार में आने पर उसका कष्ट नहीं हरती है। यही कारण है कि बहुत सारे लोग एक पूजा से ही दर्शन करने के लिए आते हैं और अपनी कष्ट को जो है माता से ये कहती है कि माँ किसी तरह से हमारे इस कष्ट को हर लो, और माँ बेड़ा पार लगाती है।
कब से यहाँ प्रतिमा आप लोग स्थापित करते हैं?
प्रतिमा स्थापित बहुत दिनों से हो रहा है, जो हम भी नहीं बता पाएंगे।
भागलपुर से हैं और घर बनवाने, घर खरीदने या बेचने के बारे में सोच रहे हैं तो आपके लिए लेकर आया है बाबा सरकार construction and real estate company एक सुनहरा मौका, जहां आपको मिलता है अपने घर को नया two D three D design के साथ साथ अपना पसंदीदा डिजाइन करवाने का मौका। जमीन का नक्शा से लेकर भवन निर्माण, इंटीरियर डेकोरेशन, फिनिशिंग जैसे टाइल, प्लम्बरिंग, इलेक्ट्रिकल, फर्नीचर इत्यादि सारा काम होता है। तो आज ही संपर्क करें बाबा सरकार construction and real estate company, S P Kothi, Tilka Manjhi, Bhagalpur. हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है seven five four five eight zero one four eight seven. दूसरा नंबर है nine three zero four six three zero one seven two.
Bhagalpur नगर निगम में तीन दिनों से सफाई कर्मियों की हड़ताल चल रही है, जिसके कारण शहर में सफाई व्यवस्था बाधित हो गई है। इसी संदर्भ में नगर निगम के उपमहापौर डॉक्टर सलाउद्दीन अहसन के नेतृत्व में अस्थायी समिति के सदस्यों ने नगर आयुक्त डॉक्टर प्रीति से मुलाकात की। उन्होंने हड़ताल को जल्द समाप्त करने की मांग की ताकि शहर में दुर्गा पूजा के दौरान सफाई व्यवस्था ठीक से की जा सके। अस्थायी समिति के सदस्यों ने बताया कि सफाई कर्मियों की हड़ताल के चलते पूजा पंडालों और मंदिरों के आसपास कूड़े के ढेर जमा हो गए हैं, जिससे श्रद्धालुओं को कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं नगर आयुक्त को स्थिति की गंभीरता से अवगत कराते हुए सफाई कर्मियों से वार्ता कर हड़ताल समाप्त कराने का आग्रह किया गया। इस बैठक में समिति के सदस्य संजय कुमार सिन्हा, डॉक्टर प्रीति शेखर और रंजीत मंडल भी शामिल थे।
बातचीत यही है कि हम लोग तो हड़ताल तोड़वाने के लिए पूरा प्रयास कर रहे हैं। उसमें संजय जी भी हैं, प्रीति जी हैं और निकेश जी, ये लोग सब जा कर के मिले और वो पॉजिटिव हैं, लेकिन कुछ ऐसी मांगे हैं जो उन, उनके द्वारा नहीं दिया जा सकता जब तक के अस्थायी समिति और बोर्ड की बैठक नहीं होती और निर्णय नहीं होता। तो ये इसी काम के लिए हम लोग गए थे और अभी उनके नेता सबको बुला करके नगर आयुक्त साहब से और हम लोग मिल करके चाहेंगे कि इसलिए त्यौहार का मौसम है, दुर्गा पूजा शुरू हो चुका आज से, तो हम लोग तो चाहते हैं कि जल्द से जल्द ये हड़ताल टूटे और नगर मेरा शहर साफ सुथरा हो।
अगर हड़ताल नहीं टूटता सर आगे क्या होगा?
तब फिर हम लोग बाहर से हायर करेंगे। मैं अभी प्रीति जी अमरपुर से तीन सौ चार सौ जो भी लेबर होगा और जो होगा सख्ती से कराया जाएगा इस काम को।
bhagalpur के पीरपैती में एक और पुल भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गया। पीरपैती के चौखंडी इलाके में बारिश और गंगा के बढ़ते जलस्तर के कारण एक पुलिया बह गई। यह पुलिया वर्षों पुराना है और जर्जर घोषित था, जिस पर प्रशासन ने पहले से ही आवागमन रोक दी थी। बावजूद इसके यह पुल पूरी तरह से ढह गया, जिससे बाखरपुर, गोविंदपुर, बाबूपुर और मोहनपुर के बीच का संपर्क टूट गया। दरअसल यह घटना पीरपैती में पंद्रह दिनों के भीतर तीसरी पुलिया बहने की है। बताया जा रहा है कि पुल की उम्र लगभग उन्नीस साल है। अब स्थानीय लोगों को पैदल आने जाने में भी कठिनाइयां हो रही है। वहीं प्रशासन की ओर से मौके पर पुलिस बल की तैनाती की गई है।
सब क्षति हो गया, खेती गृहस्थी आना जाना सब बंद हो गया। अब क्या?
तो आप उस पार कैसे पर कैसे जाइएगा?
अब तो प्रशासन न बताएगा ना कैसे जाएगा। आप तो नाव से अब इधर कोई उपाय ही नहीं है।
नाव से। अब सब पुल चाहिए तो
पुल पुराना है, कम से कम सत्रह अठारह साल हो गया।
सत्रह अठारह साल हो गए। क्षतिग्रस्त कब से है?
क्षति का रास्ता इक्कीस में हुआ है ना।
अच्छा, तब से सही नहीं हुआ है भी।
परेशानी तो है ही है, जाना आना तो यही मेन रोड है ही है। पाँच छः सात गाँव है, उधर से बड़ा बड़ा गाँव है, आना जाना है, पीरपैती बाजार है, जाने आना का रास्ता ठप हो गया। अब कुछ आदमी इधर फंस गया, कुछ उधर फंस गया, जाने आने कोई सुविधा नहीं है। नाव का भी व्यवस्था नहीं है सरकारी, और कोई सुविधा नहीं है सरकारी का, प्राइवेट नहीं है, कोई व्यवस्था नहीं है आने जाने का। इधर उधर फंस गया, उधर का देखिए उधर ही है, इधर का इधर है।